खबर कानपुर से आ रही है, जहां साइबर सेल और मलपुरा पुलिस को मिली बड़ी सफलता। फर्जी सिम मुहैया कराने वाले आरोपी गिरफ्तार। खबर आगरा से है। साइबर फ्रॉड करने वाले आरोपियों को किया गया गिरफ्तार। ओ एल एक्स साइट्स पर दिया जाता था ठगी को अंजाम। दूसरे व्यक्ति के कागजात पर करते थे सिम को एक्टिवेट। अभियुक्तों के पास से पचहत्तर एक्टिवेट सिम हुए बरामद। गैंग का सरगना अभी भी पुलिस की पहुंच से दूर है। खबर Lucknow से है, जहां पंद्रह साल के आयुष की मिली शव। पच्चीस दिसंबर से लापता था बच्चा। परिवार वालों ने लगाया हत्या का आरोप। शव रख कर किया सड़क जाम। खबर Lucknow से है। पुलिस पर लगाया लापरवाही का आरोप। हसनगंज इलाके का है पूरा मामला। खबर Lucknow से है, जहां एस टी एफ टीम को मिली बड़ी सफलता। शूटर सलीम सोहराब को पुलिस ने किया गिरफ्तार। रांची में सुषमा बड़ाकाई के दिन दहाड़े शूटर ने मारी थी गोली। सलीम सोहराब रुस्तम गैंग के दो शूटर को पुलिस ने किया गिरफ्तार। खबर Lucknow से है, जहां पैर फिसलने से तालाब में घिरी महिला। तालाब में गिरने से महिला की मौत। सूचना पर पहुंची पुलिस। पुलिस ने मृतका के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। पी जी आई थाना क्षेत्र के डनौला गांव का है पूरा मामला। खबर मेरठ से सामने आ रही है, जहां पांच साल की मासूम का अपहरण। अपहरण से पुलिस महकमे में मचा हड़कंप। घर के बाहर खेल रही मासूम मानवी का अपहरण। सी सी टी वी में कैद हुई अपहरण की वारदात। पुलिस की टीमें बच्ची को तलाश करने में लगी। छत्तीस घंटे बीत जाने पर भी पुलिस के हाथ खाली।
एस एस पी और एस पी सिटी खुद कर रहे मॉनिटरिंग। थाना टीपी नगर क्षेत्र का है पूरा मामला। श्रावस्ती में सड़क सुरक्षा माह का किया गया शुभारंभ। डी एम नेहा प्रकाश ने वाहनों को दिखाई हरी झंडी। सड़क सुरक्षा माह के तहत निकाले गए जन जागरूकता वाहन। डी एम ने वाहनों को कलेक्ट्रेट से किया रवाना। अधिकारियों को दिलाई सड़क सुरक्षा नियमों की शपथ। आज से चार फरवरी दो हज़ार तेईस तक चलेगा सड़क सुरक्षा अभियान।
सड़क सुरक्षा माह का आयोजन किया गया है। इसका उद्देश्य है कि आम जनमानस में यातायात नियमों के प्रति एक जागरूकता फैलाई जाए और सब में ये संदेश दिया जाए कि कैसे सेफ ड्राइविंग करनी है रोड पर, कैसे हेलमेट पहनकर ही गाड़ी चलाना है और भी जो यातायात नियम है उन सब का बिल्कुल अक्षरशः पालन होना चाहिए। इसी अभियान के तहत आज हमने यहाँ पर जागरूकता हेतु कुछ प्रचार वाहन को भी हरी झंडी दिखाई और सभी अधिकारियों द्वारा भी शपथ लिया गया। इस सड़क सुरक्षा माह में बहुत सारे विभाग हैं, सभी का योगदान रहेगा।
खबर Lucknow से है, जहां कोरोना के लगातार बढ़ रहे हैं केस। चौबीस घंटे में चार नए कोरोना के मरीज आए सामने। गोरखपुर, महाराजगंज समेत चार जिले में मिले कोरोना के मरीज। कुल एक्टिव केस की संख्या हुई उनतीस के पार। Lucknow में चौबीस घंटे में मिले एक हज़ार तीन सैंपल की हुई जांच। पिछले चौबीस घंटे में चौदह मरीजों की हुई रिकवरी।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime Tv, सच साहस सरोकार।